सर्दियों के मौसम में साग से बनी हुई अलग अलग तरह की रेसिपी आपने तो बहुत खाई होगी, पर एक बार आप इस दाल बथुआ की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको काफ़ी पसंद आएगी। तो मैंने इस दाल को बनाने के लिए चना दाल और मूंग दाल का इस्तेमाल की हूँ। आप चाहे तो किसी भी दाल का बना सकते हैं।
नमस्कार, एक बार फिर से आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं चना दाल और बथुआ से काफ़ी टेस्टी दाल बनाने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाई हूँ। और हाँ, वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।
इस दाल को बनाने के लिए सबसे पहले हमें बथुआ लेना है। तो यहाँ पर मैंने देसी बथुआ का इस्तेमाल की हूँ, तो आप किसी भी बथुआ से इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो ये छोटा छोटा है, आप देख सकते हैं। तो इसको काटने का मन है तो काट सकते हैं और नहीं तो इसको इसी तरह से बना सकते हैं, पर मैं रफली इसको चॉप कर लूँगी। और यहाँ पर चना दाल ली हूँ, तो ये दो मुट्ठी चना दाल है। तो इसको दो तीन बार साफ पानी से धोकर और 10 मिनट के लिए पानी में भिगो के रख देना है। और ये दो मुट्ठी ही मूंग दाल भी ली हूँ, तो इसको भी अच्छी तरह से मैंने धो ली हूँ और 10 से 15 मिनट के लिए रहने देना है। और यहाँ पर अब एक कुकर को गर्म होने दे दी हूँ। कुकर जब अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पर मैं सरसों का तेल डाली हूँ। तो तेल को भी अच्छे से गर्म होने देना है। जब तेल गर्म हो गया तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा हींग डाल दी हूँ। हींग लगभग दो चुटकी के आसपास डाली हूँ। दो तेज़पत्ता को तोड़ के डाल दी हूँ। और अब आधा चम्मच इसमें जीरा डाल देना है। अब जीरा को अच्छे से भून जाने देना है। और यहाँ पर प्याज भी मैंने बारीक काट ली थी, तो जब जीरा भून जाए तो उसमें मैं प्याज को डाल दूँगी। और इसमें हरी मिर्ची भी डालना है, पर मैं हरी मिर्ची प्याज डालने के बाद डालती हूँ, क्योंकि हरी मिर्ची को तेल में डालने से उसके बीज छिटक के बाहर आ जाते हैं और हम जल सकते हैं, तो इसलिए मैं मिर्ची को बाद में ही डालती हूँ। और अब अच्छे से इसको मिला लेना है और प्याज को थोड़ी देर भून लेना है। तो प्याज जब तक भून रहा है तब तक मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे बीस पच्चीस कलियाँ लहसुन की ली हूँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। अब इसको अच्छे से कूट कर पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज भी अच्छे से भुन गया है। तो अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। तो इस तरह से मैं इसको कूट ली थी। साग वाली रेसिपी जब आप बना रहे हो तो उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ज़रूर डालें, इससे काफ़ी ही टेस्टी हो जाता है किसी भी चीज़ का, चाहे वो सब्ज़ी बना रहे हो या दाल बना रहे हो, तो उसमें आपको अदरक लहसुन ज़रूर डालना है। तो मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। अब थोड़ी देर भून लेना है जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो लगभग एक से दो मिनट में भून ली हूँ और यहाँ पर एक टमाटर को काट के डाल दी हूँ। टमाटर डालने के तुरंत बाद ही हमें इसमें नमक डाल देना है। तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ही डालें।
मैं यहाँ एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। और अगर आपको खाना बनाना नहीं आता है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कितना नमक डालें, तो पहले आधा चम्मच ही नमक डालें। इसके बाद आप दाल को टेस्ट कर लें, इसके बाद आप नमक उसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी मैं डाल दी हूँ। अब इसमें मैं चना दाल डाल दूँगी और उसको दो मिनट भून लूँगी। इसके बाद ही मूंग दाल डालूँगी। तो मेरा मूंग दाल जो है वो घर में मैं तैयार करती हूँ, तो उसको भून के ही तैयार करती हूँ, तो इसीलिए मैं बाद में डालूँगी। अगर आपका मार्केट का मूंग दाल है तो दोनों दाल एक साथ ही आप डाल सकते हैं और दोनों को एक साथ ही भून सकते हैं। तो यहाँ पर दाल को थोड़ी देर मैं भून लेती हूँ और इसके बाद इसमें मूंग के दाल को भी डाल दूँगी। दाल को भूनते समय मैंने गैस का फ्लेम थोड़ा सा कम कर दी हूँ और इसको चलाते हुए थोड़ी देर भून लेना है। गैस का फ्लेम अगर तेज़ रहेगा तो मसाले और दाल जल जाएंगे, तो इसीलिए धीमी आंच पे इसको भूनना है। तो मैं यहाँ पे थोड़ी देर भून ली हूँ। अब ये मूंग के दाल को भी डाल दी हूँ और इसको भी लगभग एक मिनट के लिए हमें और भून लेना है। तो यहाँ पर मैं वीडियो की स्पीड थोड़ा बढ़ा दी हूँ, पर मैं दाल को आराम आराम से भून लूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दाल मेरा अच्छे से भुन गया है और यहाँ पर मैं बथुआ को रफली काट ली हूँ। तो इसको अब दाल में डाल दी हूँ और इसके बाद इसको हमें अच्छे से भून लेना है। साग को हमें तब तक दाल के साथ भूनना है जब तक ये गल ना जाए। तो इसको गलने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस थोड़े समय में ही ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। तो आप ये देख सकते हैं अभी से ये गलना शुरू हो गया है। तो थोड़ा देर लगेगा इसको, लगभग दो से तीन मिनट में ये हो जाएगा तैयार। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं साग बिल्कुल दाल में मिल गया है, गल गया है। तो अब यहाँ पर मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल देती हूँ। तो गरम मसाला डालने से तो और भी स्वादिष्ट हो जाता है, तो गरम मसाला डालना भी बहुत ही ज़रूरी है। और इसको अब मिक्स करके यहाँ पर मैं अब पानी डाल दूँगी। तो पानी यहाँ पर लगभग मैं दो से ढाई गिलास डालूँगी। दाल में पानी भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको जिस तरह की दाल पसंद हो। अगर आप पतली खाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल दें और गाढ़ी दाल आपको पसंद है तो थोड़ा सा कम पानी डालें। तो यहाँ पर मैं लगभग ढाई गिलास के आसपास पानी डाल दूँगी और कुकर का ढक्कन बंद करके इसमें लगभग चार सीटी लगाई हूँ मैं। चार सीटी लगाने के बाद जब कुकर खुद से ठंडा हो जाए तभी खोलना है इसको। तो मैं यहाँ पे अब ढक्कन बंद करके और चार सीटी लगा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मैं यहाँ पर गैस का फ्लेम तेज़ करके एक सीटी लगाई थी और इसके बाद गैस को थोड़ा सा कम करके तीन सीटी लगा ली हूँ। और कुकर का सीटी जब खुद से ठंडा हो जाए तभी कुकर को हमें खोलना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी बथुआ और चना दाल बनके तैयार हो गई है। अब यहाँ पे दाल घोटनी से मैं इसको इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ ताकि दाल और साग अच्छे तरह से मिक्स हो जाए।
तो इस दाल रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। तो यहाँ पर मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और आपको मैं दिखाती हूँ कि कितना अच्छा दाल बन के तैयार हुआ है। और इसमें अब ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया की पत्तियों को डाल के मिक्स कर लेना है। और आप अगर चाहें तो इसमें एक चम्मच घी भी डाल सकते हैं, तो और भी स्वादिष्ट हो जाती है ये दाल। पर मैं जब खाऊंगी तो उस समय घी को डालूंगी इसमें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है ये दाल दिखने में। जितना अच्छा ये दिख रहा है उतना ही टेस्टी खाने में भी था। तो इस दाल को आप रोटी चावल किसी भी चीज़ में खा सकते हैं। ये टेस्टी के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी होता है। तो एक बार आप सब इस दाल रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और आज की मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मैं आप सबसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.